जी मराठी पर चल रहे नए रियल्टी शो जाओ बाई गावात शो में चंदरपूर के युवा गायक प्रणय गोमासे की उपस्तिती दिखाई दी जिसके चलते हैं प्रणय गोमासे ने चंदरपूर जिले का नाम रोशन किया जी मराठी पर शुरूर है नए रियल्टी शो जाओ बाई गावात इस रियल्टी शो में सहबागी होना अले स्पर्दगों को गाउं में गाउं के वातवर्ण में रहने का चैलेंग दिया जा रहा है शहर में काफी शोहरा में जीवन जीने वाले कुछ युकों को कुछ दिन अब एक दियात में जाकर वहां की काम एक टास्क की तरह करना पड़ रहा है पदियुत्तर सिक्षापूरक की इसी दर्मयान ये नाकपूर विद्यापीट के प्रतिन्दी की रूप में भी काम देखा और आगे संगीत शत्र में अपनी अलग पैचान मनाने के लिए उन्होंने मुंबई को रुख किया और आगे मुंबई विद्यापीट संगीत विभाग के पूर विद्यापीट प्रमुक तथा जैबूर गराने के जेस्ट गायक पंडित मुरली मनवर शुकला गुरुजी के पास उन्हें ने विद्यवत गायकी की तालिम ली और सुप्रसिद गायक डॉक्टर सुरेश वाडकर राष्टी पुरसकार विजेता महेश काडे इत्यादी का मारदशन उन्हें मिला और मुख के बात यह है प्रणाय ने संगीत विशय लेकर एमे मुजिक भी पूरा किया विविद राज शरी गायन्स परदा जाकतिक सांस्कतिक महस्तो विविद राज में गानों के कारेकम आधी जगों पर उन्हें अपनी कला प्रस्तुत की और विविद सामाजिक संगणा की ओर से दिये जाने वाले युवा पुरसकार से वे सम्मानित हुए मुंबई के प्रसीद प्रणय जी मुजिशन एंड बैंड के वे मुख्य गायक हैं मुंबई तता अन्य सानिक कलाकारों के साथ मिलकर माराटी, हिंदी, वेस्टर्न, संगीत की अपनी अलग पहचान उन्होंने लोगों के सामने प्रस्तुत की है